जय हिंद दोस्तों S S N I A S P S C classes Bhopal के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है भारत में शिक्षा का विकास। भारत में शिक्षा के विकास को हम दो वर्गों में विभाजित कर सकते हैं, एक स्वतंत्रता के पूर्व और दूसरा स्वतंत्रता के पश्चात, before independence and after independence. स्वतंत्रता के पूर्व जो विकास हुआ है वो ब्रिटिश कालीन अंतर्गत माना जाता है। ब्रिटिशर्स के पीरियड के दौरान जो विकास हुआ उसे हम सम्मिलित करते हैं, और स्वतंत्रता के बाद में जो विकास हुआ है उस पर हम आज चर्चा करेंगे। इसके अंतर्गत हम प्रारंभ करेंगे एक मुदालियार आयोग और दूसरा कोठारी आयोग। तो मुदालियर कमीशन और कोठारी कमीशन, इसके अंतर्गत हम इनके उद्देश्य, इनके सुझाव क्या थे, सजेशंस को देखेंगे, कब इनका फॉर्मेशन हुआ है, इससे संबंधित क्वेश्चंस जो हैं वो आपके अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे गए हैं। इस वीडियो के अंत में हम आपसे डिस्कस करेंगे कि कैसे-कैसे प्रश्न आपके एग्जाम में इनसे बन सकते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कोठारी आयोग, कोठारी कमीशन। इसकी स्थापना एस्टेब्लिशमेंट 14 जुलाई 1964 को की गई। इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी और इन्हीं के नाम पर इस कमीशन को कोठारी आयोग या कोठारी कमीशन कहा जाने लगा। उद्देश्य स्कूली शिक्षा प्रणाली को नई दिशा देने, तो न्यू डायरेक्शन देने के लिए स्कूल एजुकेशन सिस्टम को ये किया गया था। इनके जो सुझाव या सजेशंस थे वो सजेशंस हैं, पहला है अध्यापक शिक्षा पर बल, तो टीचर्स एजुकेशन पर फोर्स किया गया है। विद्यालयी शिक्षा का विस्तार, तो जो एजुकेशन है स्कूल एजुकेशन उसका एक्सटेंशन की बात की गई है। शैक्षणिक अवसरों की समानता पर बल दिया गया है। जो भी एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनकी इक्वालिटी पर फोर्स किया गया है। टेन प्लस टू प्लस थ्री शिक्षा संरचना की संस्तुति की गई है। तो recommendation for education structure ten plus two plus three. प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में देनी, तो प्राइमरी एजुकेशन जो है वो मदर लैंग्वेज या मदर टंग में देने की बात की गई है। फिर माध्यमिक स्तर पर लोकल लैंग्वेज या स्थानीय भाषा में, और 25% जो माध्यमिक स्कूल हैं उनको व्यावसायिक स्कूलों में परिवर्तित करना।
तो इस तरीके से कोठारी आयोग देखा हमने। नेक्स्ट हम बात करते हैं मुदालियार आयोग की। मुदालियार आयोग को ही हम माध्यमिक शिक्षा आयोग के नाम से भी जानते हैं। स्थापना तो ये 1952-53 में लक्ष्मण स्वामी मुदालियार की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन किया गया था और इन्हीं के नाम से इसे मुदालियार आयोग या माध्यमिक शिक्षा आयोग के नाम से जानते हैं। सुझाव या सजेशंस, वस्तुनिष्ठ परीक्षण पद्धति पर जोर, तो emphasised on objective testing system, बहुउद्देशीय स्कूलों की स्थापना, तो मल्टीपर्पज स्कूल्स की बात की गई है, ग्रामीण उच्च शिक्षा समिति की स्थापना, अखिल भारतीय क्रीड़ा परिषद और अखिल भारतीय माध्यमिक शिक्षा परिषद की स्थापना, कृषि शिक्षा का विस्तार पर बल, तो जो एग्रीकल्चर एजुकेशन है उसके विस्तार पर भी यहाँ पर बल दिया गया है। इंजीनियरिंग कॉलेज का निर्माण, फॉर्मेशन ऑफ इंजीनियरिंग कॉलेज, माध्यमिक स्तर पर त्रिभाषा सूत्र आदि विषयों पर कार्य हेतु सरकारी प्रयास, तो माध्यमिक स्तर पर तीन लैंग्वेज जो हैं, ठीक है, थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला को अपनाने की बात यहाँ पर की गई थी। तो इस तरीके से हमने कोठारी आयोग और मुदालियार आयोग के विषय में जाना, इनसे संबंधित बातें देखी, क्या-क्या सुझाव इन्होंने दिए थे उस पर हमने चर्चा की। अब हम बात करते हैं कि इनसे संबंधित क्वेश्चंस कौन से आ सकते हैं। तो डायरेक्टली आपके एग्जाम्स में जो प्रीलिम्स की अगर हम बात करते हैं या किसी भी ऑब्जेक्टिव कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, तो आपसे सीधा क्वेश्चन पूछा गया है कि कोठारी आयोग की स्थापना कब की गई थी। तो कोठारी आयोग की स्थापना 14 जुलाई 1964 को की गई थी। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है कि मुदालियर आयोग किससे संबंधित है, तो मुदालियर आयोग जो है वो माध्यमिक शिक्षा आयोग के नाम से भी जाना जाता है। मुख्य परीक्षा की हम बात करें तो आपके थ्री मार्कर क्वेश्चन के रूप में कोठारी कमीशन या कोठारी आयोग, मुदालियर आयोग, ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा जब आपसे लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाएगा तो वो स्वतंत्रता के पश्चात भारत में शिक्षा का विकास की व्याख्या कीजिए, तो explain the development of education after independence, तो ये सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो इसके अंतर्गत आप जैसे विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, मुदालियर आयोग, कोठारी आयोग और इसके अगले वीडियो में बेटा हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968 को देखेंगे, फिर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की बात करेंगे और उसके बाद हम जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई है वो हमारे नेक्स्ट वीडियोस में आप देखेंगे। Thank you very much.